हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MTS havaldar का, जो लास्ट ईयर आपकी एमटीएस की कट ऑफ गई थी वो क्या गई थी, और आपका जो कट ऑफ है लास्ट ईयर किस स्टेट से कम गई थी और किस स्टेट से ज़्यादा गई थी। इस बार क्या आप सेफ कैटेगरी में हैं और इस बार की जो कट ऑफ है आपकी हाई जाएगी या लो जाएगी, और आपकी वैकेंसी जो है वैकेंसी कितनी है, कौन से स्टेट में कहाँ है, और आपकी हर स्टेट से कट ऑफ क्या जा सकती है। इस वीडियो में हम सारी चीज़ों पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, इसलिए आप उसको ध्यान से पूरा देखिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं वैकेंसी। तो मल्टीटास्किंग मल्टीटास्किंग स्टाफ वालों की जो वैकेंसी है वो तीन हज़ार छः सौ अट्ठानवे वैकेंसी है, और जो हवलदार की वैकेंसी है तीन हज़ार छः सौ तीन वैकेंसी है। हवलदार के लिए आपका फिजिकल भी है और एमटीएस के लिए आपका जो है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा टीयर फर्स्ट क्वालिफाई कैंडिडेट के बाद, यानी कि जो टीयर फर्स्ट में क्वालिफाई कैंडिडेट हो जाएंगे उन कैंडिडेटों का टीयर टू होगा। अब हम बात करते हैं कि किस स्टेट में कितनी वैकेंसी हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर जो वैकेंसीज हैं वो कोड आप देख सकते हैं, ये कोड हैं इनके। वैकेंसी मैंने आपको बता दी है, ये इनके सबके कोड हैं और स्टेट वाइड जो वैकेंसी हैं वो आपको, जैसा कि आप देख सकते हैं ये हवलदार एमटीएस के लिए जो तीन हज़ार छः सौ तीन आपकी वैकेंसी हैं उसके लिए स्टेट वाइज वैकेंसी ये डिस्ट्रीब्यूट हैं। जैसे कि बेंगलोर का आपका एक सौ पैंसठ, भोपाल का फोर्टी सिक्स, भुवनेश्वर का थर्टी सिक्स, चंडीगढ़ का एक सौ चौहत्तर, चेन्नई का एक सौ अट्ठासी, तिरुवनंतपुरम का छियालीस, दिल्ली का एक सौ दस, गोवा का एक, हैदराबाद का आपका एक सौ एक सौ बावन, जयपुर का आपका एक सौ पचास और कोलकाता का एट्टी सेवन, लखनऊ का एक सौ तैंतीस, मुंबई का एक सौ छः, नागपुर का ग्यारह, पुणे का एक सौ अट्ठारह, रांची का आपकी एक सौ बानवे वैकेंसी है, गुवाहाटी की एक सौ सात और वडोदरा की एक सौ तिहत्तर, चेन्नई की आपकी एक दो सौ चौंतीस। ये आपका कस्टम और सीजीएसटी वालों की मिक्स हैं, तो उनकी जो वैकेंसी है वो भी अलग अलग हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो है तीन हज़ार छः सौ तीन वैकेंसी है। और अब हम बात कर लेते हैं इसकी जो लास्ट ईयर जो कट ऑफ आपकी गई थी एमटीएस की, वो किस स्टेट से कट ऑफ क्या गई थी।
यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बिहार वाले कैंडिडेट थे, यानी कि बिहार से जो आपका ओबीसी था उसकी 91 ये आउट ऑफ 100 है और बिहार में जो यूआर थे उनका 93। उत्तर प्रदेश के अंदर आप देख सकते हैं इसके यूआर का जो था 81 कट ऑफ जो है गई थी। और झारखंड में अगर हम मैं बात करता हूँ यूआर की तो आप देख सकते हैं इसके अंदर 82 कट ऑफ और ओबीसी की अगर मैं बात करता हूँ झारखंड से तो 81 और एससी की बात करता हूँ तो 73 और एसटी की बात करता हूँ तो 74। वहीं अगर उड़ीसा की बात करते हैं तो यूआर कैटेगरी के अंदर उड़ीसा में 75 कट ऑफ गई थी और ओबीसी में आपकी 73, एससी में 73, एसटी में आपकी 61। बाकी कैटेगरी की आप देख सकते हैं। वेस्ट बंगाल की अगर मैं बात करता हूं तो वेस्ट बंगाल के अंदर यूआर से जो कट ऑफ थी वो आउट ऑफ 100 81 थी और ओबीसी की आपकी 78, एससी की आपकी 78, एसटी की आपकी 68। कर्नाटक की अगर बात करता हूँ तो कर्नाटक के अंदर आपका ओबीसी की जो कट ऑफ थी वो 67 और एससी की आपकी 65 और यूआर की जो वैकेंसी थी कर्नाटक के अंदर आपकी सॉरी कट ऑफ जो थी यूआर की 68 थी, यानी कि कर्नाटक स्टेट से आपकी जो कट ऑफ थी वो एक एवरेज कट ऑफ गई थी कंपेयर टू अदर स्टेट्स। वहीं अगर केरला की बात करते हैं तो यूआर के लिए 79, ओबीसी के लिए 78, एससी के लिए 71 और एसटी के लिए आपका 58 मार्क्स कट ऑफ गई थी। चंडीगढ़ की अगर मैं बात करता हूं तो यूआर के लिए आपका 77, ओबीसी के लिए 76, एससी के लिए आपका 72। मध्य प्रदेश की अगर बात करते हैं हम तो यूआर के लिए आपका 79, ओबीसी के लिए 76, एससी के लिए आपका 76 और एसटी के लिए आपका 75 कट ऑफ जो है वो गई थी। किस भी स्टेट से आपने अप्लाई किया है या आप वहाँ पे जाना चाहते हैं, आपने पोस्ट प्रेफरेंस में सभी स्टेटों को लिया है तो आप वहाँ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने मार्क्स और कट ऑफ को एनालाइज कर सकते हैं। असम की अगर बात करता हूँ तो यूआर के लिए 73, ओबीसी के लिए आपका 72 और एससी के लिए आपका 70, एसटी के लिए आपका 61 कट ऑफ जो है गई है। मेघालय की अगर बात करता हूँ तो मेघालय में आपका यूआर के लिए यूआर के लिए जो है आपका 73, ओबीसी के लिए आपका 72, एससी के लिए आपका 69। मेघालय के अंदर जो है एसटी कैटेगरी नहीं है, इसलिए एसटी की जो वैकेंसी वो कट ऑफ है वो नहीं है। इसलिए मिजोरम की अगर मैं बात करता हूँ तो मिजोरम में सिर्फ यूआर कैटेगरी है तो 73 वहाँ की जो है कट ऑफ गई थी।
नागालैंड की अगर बात करता हूँ तो नागालैंड में अगर यूआर की बात करता हूँ तो 72 और एससी की बात करता हूँ 67, ओबीसी की 71। दिल्ली की अगर बात करता हूँ तो दिल्ली के अंदर क्योंकि काफ़ी सारे जो हैं हेडक्वार्टर्स हैं तो वहाँ की वैकेंसी भी पिछली बार की अपेक्षा इस बार सिमिलर सी हैं, तो इस बार कट ऑफ वहाँ की क्या जा सकती है वो वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे। इस इसमें देखते हैं कि पिछली बार क्या गई थी। एससी की 70 और आपका यूआर की देख लेते हैं। यूआर की जो दिल्ली से गई थी वो 76 और आपका ओबीसी की जो गई थी 73 कट ऑफ गई थी। राजस्थान की अगर बात करते हैं यूआर से, तो यूआर से राजस्थान की जो है 78 कट ऑफ थी और ओबीसी की आपकी 77, एसटी की एससी की आपकी 69, एसटी की आपकी 70 कट ऑफ गई थी। उत्तराखंड की अगर बात करते हैं यूआर में तो 81, ओबीसी में 78, एससी में आपका 76 कट ऑफ जो है गई थी। जम्मू एंड कश्मीर की अगर बात करते हैं, जम्मू एंड कश्मीर में यूआर के लिए सॉरी यूआर के लिए 80 कट ऑफ गई थी और ओबीसी के लिए आपका 79। यहाँ पे चंडीगढ़ की जो है एक बार फिर से कट ऑफ आ गई है, वो मैंने आपको बता ही दिया है कि सीजीएसटी और कस्टम वाले जो होते हैं तो उनके लिए सब अलग अलग कट ऑफ लगती है। तो यूआर के लिए यहाँ पे 88, ओबीसी के लिए 82 और एससी के लिए आपका 77 कट ऑफ जो है वो आपकी गई थी। हिमाचल प्रदेश की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर यूआर के लिए आपका 76, ओबीसी के लिए 75, एससी के लिए आपका 72 कट ऑफ गई है। पंजाब राज्य की अगर बात करते हैं तो यूआर के लिए आपका 76, ओबीसी के लिए आपका 75, एससी के लिए आपका 72 और एसटी के लिए आपका 64 मार्क्स जो है कट ऑफ गई है। आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करता हूँ तो आंध्र प्रदेश में यूआर के लिए आपका 78, ओबीसी की बात करता हूँ तो 80, एससी की 74, एसटी की आपकी 80 68 कट ऑफ जो है वो गई है। तमिलनाडु एंड पांडुचेरी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर जो है एससी की जो है 65, एसटी की जो है 59, ओबीसी की आपकी जो है 76 कट ऑफ जो है वो गई है। उसी प्रकार से सभी जो राज्य हैं उनकी कट ऑफ जो है आप देख सकते हैं। अगर मैं सबकी बताता हूं तो वीडियो और काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप बोर भी हो सकते हैं, तो मैं अब डायरेक्ट पॉइंट पर आता हूं कि इस बार जो है आपकी कट ऑफ कितनी रह सकती है। देखिए, आपने सभी ने ये सारी जो कट ऑफ है इसको एनालाइज कर लिया है और अगर मैं बात करता हूं कि इस बार एमटीएस और आपका हवलदार हवलदार की जो वैकेंसी है वो दोनों अलग अलग वैकेंसी है। लगभग 3600 के इसकी वैकेंसी है और 3600 इसकी वैकेंसी है, तो आपकी लगभग लगभग 7200 के आसपास वैकेंसी है। तो आपकी जो कट ऑफ है वो भी अलग अलग ही आएगी। तो इसके अंदर आप मानकर चलिए यूआर के लिए अगर आप 80 प्लस मार्क्स लाते हैं, 80 प्लस नहीं तो 85 प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आप टीयर टू के लिए जा सकते हैं। अगर मैं ओबीसी की बात करता हूँ, ये मैं जो रिच इलाके हैं यानी कि आप मान सकते हैं कि जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है उनकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि असम वगैरह, तिरुवनंतपुरम, इन सब की जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम जाती है, उन स्टेट्स की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर ओबीसी में आपके seven eighty two plus marks आ जाते हैं टीयर फर्स्ट में तो आप डेफिनेटली जो है टीयर सेकंड के लिए चुने जाएंगे। वहीं अगर मैं बात करता हूँ एससी की, तो एससी के अंदर कट ऑफ कहीं ज़्यादा होती है कहीं कम होती है, तो आपका 70 प्लस अगर मार्क्स बन जाते हैं टीयर फर्स्ट में तो आप कहीं ना कहीं एक सेफ जोन में आ जाएंगे। और एसटी का आप एससी से थोड़ा सा कम लगा सकते हैं, क्योंकि एससी एसटी के दो तीन नंबर ही जो हैं रहते हैं कम, एससी के दो नंबर ज़्यादा और एसटी के दो नंबर कम। तो इस वीडियो में ऐसा करता हूं कि मैंने आपकी एमटीएस से रिलेटेड जो है सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। और इस बार की अगर मैं बात करता हूं कट ऑफ ज़्यादा जाने के चांसेस क्या हो सकते हैं, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम का जो लेवल है, आपका जो एग्ज़ाम का लेवल है वो काफ़ी ही ईजी टू मॉडरेट है। सभी कैंडिडेट जो हैं 80 प्लस अटैम्प्ट करके आ रहे हैं, और अटैम्प्ट करने का मतलब उनका ये है कि एक्यूरेसी आपकी कितनी है, ये सब तो आपको आंसर की के बाद ही पता चल पाएगा। लेकिन अभी जो है अटैम्प्ट से ही आपको कट ऑफ का अंदाज़ा लगाना पड़ेगा, लेकिन कट ऑफ का अंदाज़ा अभी नहीं लग सकता। ये मैंने आपको एक रेंज बता दी है कट ऑफ मार्क्स की। अगर आपके इस रेंज के अंदर हैं तो कहीं ना कहीं आप टीयर टू की तैयारी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके अटैम्प्ट ही इतने नहीं हो पाए हैं तो फिर कहीं ना कहीं आप एक डिफ़िकल्ट कंडीशन में हैं। अगर मैं गर्ल की बात करता हूँ, फीमेल्स कैंडिडेट्स की बात करता हूँ, तो उनकी कट ऑफ जो है वो अलग लगती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कम अटैम्प्ट वाले जो होते हैं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ पेपर अटैम्प्ट करते हैं। मान लो किसी ने सत्तर या सिक्सटी सेवन अटैम्प्ट किया है और उसकी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है, सब सवाल सही है, तो उनको नॉर्मलाइजेशन में आठ या दस नंबर भी मिल जाते हैं। तो अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आपको मिल जाएगा टीयर टू के लिए चांस। अगर आपकी एक्यूरेसी नहीं है, आपने फिर भी 95 प्लस अटैम्प्ट कर दिए हैं, तो अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी नहीं है तो आपको चांस नहीं मिल पाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.